इतने बाइoma में आपको बताए है कि की तरह से Odyssey वर्क करता है पा प्राण किया है और बेट्री कि सरा से चार्ज होती है मोडिक किया है रेक्तिफायर किया है और वाइरिंग किससे होते है तो पूरा डेटल में मैंने वीडियो बनाई है आप देख सकते हैं यह है कम्प्लेट ओडिसी शुरुवात हम बेटरी से करेंगे तो यह बेटरी तीन बेटरी आते हैं 48 वाट की यह है कम्मीकेशन के बेटरी से दूसरी में और दूसरी से तीसरी में अब बात करते है ईसकी मावर के तो यहां से इजो DC कनेकटर है इसमें जाता है इसे की तीनों चानेक्ट है पचास के दो के Rachel पोजिटिवных नेगैटिव पॉजिटिव नेगेटिव यह दो न अलग अलग है इसे कि इसमें दो प्रकार होते हैं क्रिटिकल और नोन क्रिटिकल अब देख सकते हैं यह है क्रिटिकल और बीश में जो पॉजिटिव नेगेटिव ऐसे ही है यह है नोन क्रिटिकल तो इसे ही रहते हैं स्पेर में और अब आप इसकी connection की बात करें तो यह यहां पर आता है एह fuse और यहां पर रहे है दो positive यहां पर दो negative और यहां से होकर यह output है load लोड में चार connection है दो इसी में और दो इसी में जो कि आप देख सकते हैं यह है और दो यहां पर अब बात करता है यह है module जो एसी को DC में convert करता है पूरा जो tower है वो DC में चलता है यह से DC में convert करता है और यह तीनों बेटरी को चार्ज करता है एक बेटरी तीन घंड का बेक अब देती है और यह है power plant यह है AC और यह है DC यह दो पूरा एरिया देख रहें DC है और यह है में पाउर सप्लाइज वाए गी नीचे से थ्री फेज वह यहां से होकर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पंदर एंपिर का सोकेट बात करते हैं यह है CBMS यह हुड़ा काट और दर्वाजे में लगा स्टर्न लोक यह दुनी ODC जब टावर पूरा चालू हो जाएगा तब कोई भी दर्वाजे को खोलेगा तो ओटोमेटिक पता चल जाएगा उपर अब बात करते हैं कम्मिकेशन कैबल के यहां से यहां यह सीरीज में कनेक है जो कम्मिकेशन कैबल है और यह जो है वो डाय रगाता है यहां पर देख से यहां पर लिखा है बेटरी कम्मिकेशन और यहां पर इन यहां से आउट होगा यहां से होके यहां पर आएगा और इसे पावर दिया है 48 वोट से यहां पर दिये गिया है तो इस तरह से गोसित की वाइरिंग होते है हुआ है झाल